मुल्क के सबसे बड़े शहर कराची में भी आम इंतखाबार की पोलिंग जा रही है पोलिंग स्टेशन के बाहर वोटर्स की कतारे मौझूद है दौराने वोटिंग राइ दहिंदगान को अहम मालूमात को वद्दे नजर भी रखना है जानते हैं आज जो सिद्रा इकबाल से जो इस वक्त मौझूद है उनसे जानते हैं कि वहाँ पर किस तरह से लोगों को इंफोमेशन फराहम की जारी है और क्या सुरुते हाल उन्होंने देखी है मेरे पीछे आप देख सेते हैं लेडीज की लाइन बीजन की तरहने काते हैं लेकर लेकि लेकिन बीजन आपको दिखाती हूं किसी बोलिग स्टेशन में जो की बॉत चोटा सा पोलिंग स्टेशन है मरदों के लिए भी दो कमरे मुकतास किये गये हैं let me show you the line for men ये लेखेजी this is the same station this is Ali Academy and you can see it's a huge line and this turn out is early on ये इसी आड़ाद में जफेले भी बात की गई इतनी बड़ी तादाद में तादाद में टादाद में इस घंटे में इस ने कभी नी देखा because this has been my place for the last many years, three times इस दखा के टरनाउट के बारे में क्या कहेंगे, जदा तादाद है, नॉर्मल है, ऐसी होता है तादाद तो वह अच्छे लिए अरेज्मेंट नहीं है, देखें, अभी एक ही क्यू है और हम प्रफिवाइब लास्ट फॉर्टी फाइफ मिट से यहां कड़े हैं और अभी पता नहीं एक जड़ गंड़ा लगेगा अगर आपकी उमर पचास साल से ज्यादा है, सीनियर सिटिजन्स उनको इस लंबी कतार में मैं आपके पीछे दिखाती हुए खवतीन की लाइनप इस लंबी कतार में खड़े होनी की जरूरती है, आप डिरेक्ट जा सकते हैं अगर आपका जो चनाफिकार्ड नंबर है चनाफिकार्ड है वो एक्सपायर भी हो चुके तो आप अंदर जा सकते हैं लेकिन लोग ये कंटेन करें खास तो पर इस लाके के करीब शांतीन अगर भी है तो आगही का वो लेवल नहीं है मैं बहुत सारे जब वोटर से बात करी हूं तो खवतीन इस बारे में कंफ्यूजड है कि पोलिंग शीट को आपने फोल्ड कैसे करना है जिसकी वड़ा से एक बहुत बड़ा ख़त्रा या ख़त्रा मौजूद है कि आपका वोट जाया हो जाएगा मेक शूर कि आप जसी कैंडिडेट के सिंबल पे स्टैंप करें आप उसी के नाम को स्कूपर फोल्ड करें क्योंके हमेशा की तरह आसान नहीं बनाया गया है लंबा सा एक ही लाइन में एक ही दो कॉलम्स के साथ वाला पोलिंग शीट नहीं है इस दफा काफी कंफूजन है सो मेक शूर के आप अपनी पोलिंग शीट को सही फोल्ड करें और गेट हैर फास्ट पाकिस्तान